संघ को समझने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन हुआ है, क्योंकि संघ आज एक शक्ति के रूप में इस देश में उपस्थित है, ऐसा अनुभव सारी दुनिया को होता है। स्वाभाविक उसकी चर्चा चलती है, चलनी भी चाहिए, परंतु चर्चा करने के लिए वस्तुस्थिति का पता भी होना चाहिए। चर्चा कैसी चले वो तो चर्चा करने वालों का अधिकार है, परंतु वास्तविकता क्या है ये जानकर चर्चा होती है तो उसमें से सार्थक निष्कर्ष निकलते हैं। संघ की शक्ति जैसे जैसे बढ़ती है वैसे वैसे उसका प्रचार अपने आप होने लगता है, माध्यमों का ध्यान जाता है, लोगों की चर्चा में संघ आता है तो संघ क्या है इसको जानने का सभी लोग प्रयास करते हैं। फिर कोई काम बढ़ता है, एक शक्ति स्वरूप बन जाता है, तो किसी किसी को उस शक्ति का डर भी लगता है, तो फिर उसके बारे में अपप्रचार भी होता है। इसमें कोई भी बात अस्वाभाविक नहीं है।